नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों JRF 2021 का एग्ज़ाम बहुत ही करीब है और ऐसे में हम सब लोगों की ये ज़िम्मेदारी भी है और साथ ही साथ हम लोगों का ये ज़्यादा काम बन जाता है कि अब जो भी हमारे पास प्रीवियस ईयर पेपर हैं या जो मॉक टेस्ट हैं उनके ज़रिए अपनी जो तैयारियां हैं उनको थोड़ा सा और मजबूत किया जाए, क्योंकि अब समय जो है वो पूरा थ्योरेटिकली पढ़ने का नहीं है। अब आपके पास सिर्फ और सिर्फ अपने किस तरीके से स्ट्रेटजी बनानी है और किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं उस पर ही विचार करना है और जो चीज़ें आपने आज तक पढ़ ली हैं, ठीक है, उनका रिवीजन करने का समय अब आ गया है, क्योंकि परीक्षा जैसी आप सब लोग जानते हैं कि दो मई से होने जा रही है, तो हमारे पास लगभग तीस दिन से भी बहुत कम समय जो है रह गया है। हालांकि हिंदी का एग्ज़ाम बहुत बार ऐसा देखा गया है कि लास्ट लास्ट में ही होता है, लेकिन फिर भी हमें ये मान के चलना चाहिए कि सात मई के आसपास या आठ दस के आसपास हमारा पेपर हो सकता है, तो उस तरीके से अपनी तैयारियों को कंटिन्यूसली कर, करते रहना है। तो देखिए, परीक्षा से पहले रिवीजन बहुत ज़रूरी है, रिवीजन के साथ साथ मॉक टेस्ट देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमने इससे पहले भी एक मॉक टेस्ट कर लिया था जिसमें हमने नौ दस प्रश्नों को discuss कर लिया था और उसमें अच्छे रिव्यू मिले। उसके चलते हमने आज ये दूसरा प्रयास किया है कि आपके सामने इस तरीके के मॉक टेस्ट एक और रखा जाए और कंटिन्यूसली हम दूसरी तैयारियां करते रहेंगे। लेकिन फिर भी परीक्षा नज़दीक है, मैं बार बार आपको यही चीज़ सलाह दूंगा कि आप जो है अपनी तैयारियों को अब और ज़्यादा तेज़ी प्रदान करें और जितने भी चाहे आप मॉक टेस्ट हैं या आपका रिवीजन में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आप अपना लगा दें। तो दोस्तों, ये वाला जो हमारा मॉक टेस्ट रहेगा इसमें हमने मेनली पंद्रह प्रश्नों को रखा है। तो चलिए देख लेते हैं आज का जो अगला प्रश्न कौन सा है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए प्रश्न पूछा गया है कि इस काल को रस के विचार से कोई श्रृंगार काल कहे तो कह सकता है। तो देखिए, हो सकता है आपको परीक्षा में इतना सा ही प्रश्न पूछा जा सकता है कि यह किस काल के बारे में किसने कहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ऐसा पूछा है देखिए कि रीतिकाल के संदर्भ में यह बात किसने कही है। तो देखिए, ये वाला प्रश्न अपने आप में ही आपसे बन गया कि यह किसके संदर्भ में बात कही है, रीतिकाल के संदर्भ में कही है, लेकिन किसने कही है ये देखना बहुत जरूरी है। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग ये प्रश्न है, बाकी बहुत ही सिंपल है, सरल है। अगर आपने अच्छे से, आपके पास कोई भी पुस्तक है, है ना, जो जो हमने बताई भी है आपको कि कौन-कौन सी पुस्तकें यूजीसी नेट के लिए बेहतर हैं, ठीक है, तो वहाँ से आपका ये प्रश्न इजीली क्लियर हो जाता है। तो यहाँ पर कंफ्यूजिंग इसलिए है, देखिए यहाँ पर आप ये श्रृंगार काल की ओर मत जाइएगा, क्योंकि श्रृंगार काल किसने कहा था, ये आपका विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी ने कहा था। लेकिन यहाँ पर देखिए कंफ्यूज नहीं होना है, यहाँ पर यह कथन किसने कहा है, हिंदी साहित्य के इतिहास में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है रीतिकाल के संदर्भ में, और किस प्रकरण में कहा है ऐसा भी पूछा जाता है, तो ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नहीं मालूम तो आप जो है हिंदी साहित्य का इतिहास पुस्तक खोलिए, रीतिकाल के संदर्भ में देखिए किस प्रकरण में है, आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है। इन्होंने ही कहा था पहले कि अगर आप इसको श्रृंगार काल कहना चाहते हैं तो कह सकते हैं, लेकिन उन्होंने इसको श्रृंगार काल नाम नहीं दिया। और श्रृंगार काल नाम किसको, इनको किसने दिया है? विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी ने दिया है। ठीक है, और रीतिकाल के नामकरण से रिलेटेड भी कई बार प्रश्न पूछा जाता है, तो रीतिकाल के बारे में हमने अच्छे से discuss किया हुआ है। ठीक है, इकाई दो के अंतर्गत, तो आप वहां से भी इस चीज़ को अच्छे से समझ सकते हैं और कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं रीतिकाल में वो भी आपको वहां पर मिल जाएंगी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या बारह है, देखिए, टेक्निक में एजरा पाउंड का सबसे बड़ा आदर्श, एजरा, एजरा पाउंड को सबसे बड़ा आदर्श किसने माना है? तो ये माना है आपके, आपका देखिए विकल्प नंबर तीन शमशेर बहादुर सिंह। ठीक है, तो शमशेर बहादुर सिंह के संबंध में भी अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग चीज़ें कही है और इनकी प्रसिद्ध कविताएं कौन-कौन सी हैं इसके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए, है ना। और बहुत सारे विद्यार्थी ये समझते हैं कि शमशेर बहादुर सिंह या फिर अन्य जो है कवि है वो हमारे पाठ्यक्रम में ही शामिल नहीं है, लेकिन इकाई दो मैं बार-बार कहता हूँ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वहाँ से आप देखेंगे कि जितने भी आपके कवि हैं, है ना, आपकी जितने कहानियां हैं, उपन्यास हैं, जो प्रमुख प्रमुख हैं वो पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ पर टेक्निक में एजरा पाउंड को किसने माना है आदर्श? तो ये शमशेर बहादुर सिंह ने माना है। और अज्ञेय की कविता पर किसका प्रभाव मिलता है? रोमिया रोला का प्रभाव मिलता है। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। भवानी प्रसाद मिश्र कविता का गांधी इनको कहा है, किसने कहा है? उदय प्रकाश जी ने कहा है। और इन्होंने खुद को क्या कहा है? गांधी का बेटा कहा है। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं। देखिए आप इनको चाहे गोविंद पांडे और सरस्वती पांडे की पुस्तक से पढ़ डालिए, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तीन है, देखिए, मेरी तिब्बत यात्रा की विषय सूची में शामिल नहीं है। तो देखिए मेरी तिब्बत यात्रा, एक तो पहली बात ये इसका प्रकाशन वर्ष कब कब है ये आपको पता होना चाहिए, और इसके साथ ही साथ ये किसकी रचना है और किस तरीके की रचना है इसके बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। हालांकि हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, ये चीज़ें मैं आपको यहाँ पर नहीं बताऊंगा, ये चीज़ें आप सब लोग मुझे पता है कि आप जानते हैं। तो यहाँ पर मेरी तिब्बत की यात्रा की जो विषय सूची है देखिए उसमें जो इंडेक्स है उसका, उसमें तीन चार चीज़ें हैं, या मतलब उसमें जो जो चीज़ें हैं, है ना, कितने भाग हैं उसमें या कितने लेसन्स हैं, उनके नाम यहाँ पर दिखे गए हैं। देखिए चाड़ की ओर है, जैनम की ओर है, सक्य की ओर है, या फिर आपका चीन की ओर है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि इसमें शामिल नहीं है, तो इन चीज़ों पर फोकस करना है। परीक्षा में कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि अच्छा है तो एक में देख लिया, हाँ हाँ ये तो है, ऐसा नहीं करना है, बिल्कुल आराम से ठहर के प्रश्न करना है, पूरा पढ़ना है इसको। ठीक है, तो देखिए चीड़ों सॉरी जो मेरी तिब्बत यात्रा है उसकी जो विशेष सूची में शामिल नहीं है वो है आपका चीन की ओर। तो यहाँ पर क्या है उसमें नेपाल की ओर, ठीक है। और एक उसका और है इसमें, इस विषय सूची में शामिल, वो कौन सा है ये भी आप एक बार ज़रूर उसको देख लीजिएगा। चीन की ओर नहीं है, नेपाल की ओर है। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या चौदह है। देखिए यहाँ पर क्रम से रखने को कहा गया है और ये सारे के सारे जो नाटक हमने यहाँ पर रखे हैं और ये हमारे यूजीसी नेट के पाठ्यक्रम में अलग से भी शामिल हैं, पूरे का जो हमारे नाटक हैं, तो इनका सही क्रम आपको पता होना चाहिए। तो देखिए एक और द्रोणाचार्य है, अंजू दीदी है, महाभोज है या फिर बकरी है, ठीक है। तो इनमें से सबसे पहले देखिए कौन आएगा, सबसे पहले आएगा आपका अंजू दीदी, फिर उसके बाद बकरी, उसके बाद एक और द्रोणाचार्य और आखिर में महाभोज 1982 में। एक और द्रोणाचार्य कब है आपका 1976 में, बकरी 1974 और अंजू दीदी उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए कि जो जो आपके पाठ्यक्रम में शामिल है वो तो पहले याद होने ही चाहिए, लेकिन इसके अलावा अन्य जो नाटक हैं वो भी कई बार पूछे जाते हैं, तो उनको भी आप क्रम अनुसार याद रख लें। और इनके जो नाटककार हैं उनके बारे में भी पता होना चाहिए कि उनके जन्म कब हुआ है, उनकी मृत्यु उतना ज़्यादा नहीं पूछते, जन्म के आधार पर कई बार सीक्वेंस में लगाने को पूछा जाता है, ठीक है। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह है। देखिए यहाँ पर असंगत युगम बताइए। तो देखिए ऐसे प्रश्न आपने देखा होगा अब यूजीसी की नेट की जो परीक्षा में है ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मास्टर मोतीराम राग दरबारी, मास्टर शंभुदयाल परीक्षा गुरु, खन्ना मास्टर गोदान, मास्टर रामदास तमस। तो देखिए सारे एक तरीके के नाम हैं, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ये, इसीलिए मैंने ये प्रश्न रखा है। और एक चीज़ याद रखना, जो आपके उपन्यास हैं उनके प्रमुख पात्रों के साथ साथ गौण पात्रों को याद करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि गौण पात्रों से ही गलतियां होने की संभावना ज़्यादा रहती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मास्टर जो मोतीराम है ये किसके साथ है, राग दरबारी, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। मास्टर शंभुदयाल परीक्षा गुरु, तो ये गलत है। तो परीक्षा गुरु में जो नाम है देखिए वो क्या है आपका, शंभुदयाल है, ठीक है। तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना, ये गलत है। और खन्ना मास्टर, तो ये भी क्या है, गलत है। वहाँ पर क्या है आपका देखिए मिस्टर खन्ना है, ठीक है, मिस्टर खन्ना, इस तरीके से नाम है, तो ये वाला भी क्या है, गलत है। और मास्टर जो रामदास है ये तमस में है, तो बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर दो और तीन इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा विकल्प नंबर तीन, ठीक है। दो और तीन इसमें क्या है, गलत है। शंभुदयाल की जगह क्या होगा, शंभुदयाल होगा, और खन्ना मास्टर की जगह क्या है, मिस्टर खन्ना है। क्लियर है। तो दो और तीन इसका सही उत्तर होगा। और उपन्यास में बार बार कहता हूं, एक तो इसके कथन याद कर लीजिए, उसकी पृष्ठभूमि याद कर लीजिए, और इसके साथ ही साथ उसके जो प्रमुख पात्र हैं यहीं से ही प्रश्न बनते हैं। इसके अलावा पात्रों उपन्यासों से कहीं से अलग से प्रश्न नहीं पूछा गया है। तो चलिए आगे हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या सोलह।
ये देखिए, सच तो यह है कि मैं कविता लिखकर केवल अपना होना प्रमाणित करता हूँ, ठीक है, या करना चाहता हूँ, इस तरीके की ये पंक्ति है और इस पंक्ति की रचयिता कौन है? तो देखिए, सच तो यह है कि मैं कविता लिखकर केवल अपना होना प्रमाणित करता हूँ। तो काव्य पंक्तियाँ, और काव्य पंक्तियाँ किस काव्य संग्रह में संग्रहित हैं या फिर वो किसकी हैं, इस तरीके से ही प्रश्न बन सकता है आपका जो कविता वाला पोर्शन है, ठीक है। तो ये वाली जो पंक्तियाँ देखिए, यह सर्वेश्वर दल, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की कुआनो नदी से, ठीक है, और इनकी जो प्रमुख कृति है, है ना, तो ये इसका एक सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या सत्रह है। देखिए यहाँ पर स्थापना और तर्क से हमने प्रश्न रखा है कि प्रेमचंद यथार्थवाद से आदर्शवाद को श्रेष्ठ मानते थे। तो ये बात क्या है, बिल्कुल सही है कि जो प्रेमचंद थे वो यथार्थवाद से आदर्शवाद को क्या मानते हैं, श्रेष्ठ समझते थे। और तर्क देखिए आगे क्या देते हैं, क्योंकि आदर्शवाद उनकी दृष्टि में संपूर्ण जीवन दृष्टि है। तो ये कथन अपने आप में ही गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर हमारा ए सही है तो ये आदर्शवाद को श्रेष्ठ मानते हैं, तो आदर्शवाद उनकी दृष्टि में संपूर्ण जीवन नहीं हो सकता। क्लियर है? तो ठीक है, तो यहाँ देखिए प्रेमचंद के बारे में इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है कि ये किस तरीके के साहित्यकार हैं, तो ये हैं आदर्शोन्मुख यथार्थवादी। ठीक है, तो यथार्थवाद से आदर्शवाद को इन्होंने श्रेष्ठ माना है, लेकिन यथार्थवाद को इन्होंने बिल्कुल त्यागा भी नहीं है, इसलिए इनको कहा जाता है आदर्शोन्मुख यथार्थवादी। और इनकी जो पहले की रचनाएं हम देखते हैं, चाहे कहानियां हों चाहे उपन्यास हों, वो क्या है, वो आदर्शोन्मुख है। और बाद की जो रचनाएं हैं, चाहे आपकी कफन कहानी की बात करें, है ना, चाहे फिर आपके गोदान उपन्यास की बात करें, या फिर जो आखिरी आखिरी के इनके उपन्यास हैं, वहाँ पर हमें इनकी यथार्थवादिता जो है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। और इसी के चलते इनको क्या कहा जाता है, आदर्शोन्मुख यथार्थवादी साहित्यकार। तो यहाँ पर ए गलत, ए सही और आर गलत हो जाएगा, तो विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए अब जो है आपकी परीक्षा है, खासकर यूजीसी नेट की, जब से पैटर्न चेंज हुआ है हमारी परीक्षा का, तब से आप देखें कि कंसेप्चुअल जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा पूछे जा रहे हैं आपके बनस्पत किसके दूसरे जो क्वेश्चन आते हैं, जो आपको फैक्चुअल क्वेश्चन आते हैं, जो तथ्यात्मक प्रश्न है कि किसने लिखी, कब लिखी, ऐसे प्रश्न अब बहुत ज़्यादा कम आने लगे हैं। लेकिन फिर भी आपको वो चीज़ भी पढ़नी है, लगभग सिक्सटी फोर्टी का रेशो इसके बीच में है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। नेक्स्ट देखिए, स्थापना और तर्क से ही है ये भी, रसात्मक वाक्य ही काव्य है। तो ये बात क्या है, बिल्कुल सही है कि हर एक जो वाक्य जो रसात्मक है, जिसमें रस की अभिव्यंजना होती है, वो क्या है, आपका काव्य है। तर्क देखिए क्या देते हैं, क्योंकि हर वाक्य रसात्मक नहीं होता। तो ये बात भी सही है कि कोई भी वाक्य जो वो रसात्मक नहीं हो सकता, ठीक है, इसलिए वह काव्य कहलाने के योग्य भी नहीं होता। तो दोनों चीज़ें क्या हैं, सही हैं और बहुत सिंपल हैं। और जो आपके स्थापना और तर्क वाले प्रश्न है, देखिए इनको बिल्कुल समझ के कीजिएगा, ठहर के कीजिएगा, तो आपके लिए बहुत सिंपल हो जाएंगे। अगर आपने पढ़ा होगा चीज़ों को, एक तो मिथक पढ़ के जाइए, बिंब पढ़ के जाइए, ठीक है, उनमें कौन कौन सी चीज़ें हैं, आधुनिकता पढ़ के जाइए, उत्तराधुनिकता पढ़ के जाइए। यहाँ से प्रश्न देखना है आपने कि प्रीवियस ईयर में यहीं से प्रश्न पूछे गए हैं, या फिर आपके जयशंकर प्रसाद हो गया या फिर आपके भारतेंदु हो गए, इनको फोकस किया गया है स्थापना और तर्क में, है ना। जो जो प्रमुख नाम है वही चीज़ें रिपीट हो रही हैं, है ना। तो आप उनको भी देखिए और प्रीवियस ईयर पेपर स्थापना और तर्क के लिए ज़रूर देखिए, वहाँ से बहुत ज़्यादा हेल्प होती ही होती है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा आपका, विकल्प नंबर तीन हो जाएगा, ए और आर दोनों ही सही हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या यहाँ पर देखिए अट्ठाईस है, असंगत कथन का चयन कीजिए। तो देखिए असंगत कथन मतलब जो आपका गलत कथन है, तो ऐसे कथन भी आपको परीक्षा में मिलते हैं देखने को, ठीक है। तो अंग्रेजों ने खड़ी बोली के विकास को प्रमुखता दी, ये बात क्या है, बिल्कुल सही है। और इसी के चलते उन्होंने फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना भी की है, है ना, कि ताकि यहाँ के लोगों को जो है यहाँ की शिक्षा से अवगत करवाया जाए, यहाँ की विरासत से अवगत करवाया जाए। तो ये बिल्कुल सही कथन है। और ये फोर्ट विलियम कॉलेज के संबंध में हमने पढ़ा भी था, तो उसके ऊपर हमने विस्तार से जो इकाई चार है हमारा वैचारिक पृष्ठभूमि, हमने बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर discuss कर ली हैं और अभी भी हमारा कंटिन्यूटी कंटिन्यूसली वही चला हुआ भी है। नेक्स्ट देखिए, खड़ी बोली में साहित्यिक लेख युग की आवश्यकता थी, ठीक है, साहित्य लेखन युग की क्या थी, आवश्यकता थी, तो ये बात भी क्या है, सत्य थी, ठीक है। नेक्स्ट है, खड़ी बोली के विकास में फोर्ट विलियम कॉलेज का विशिष्ट योगदान रहा है, तो ये भी सत्य है। तो इनमें से असंगत क्या है, कोई नहीं है। तो बिल्कुल विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा कि कोई भी कथन असंगत नहीं है, सब के सब क्या है, सही हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या इक्कीस है, देखिए रीतिकाल में वर्णन किन चीजों का है। तो देखिए या तो रीतिकाल, या तो आपका भक्तिकाल, या तो आपका आदिकाल, या फिर जो भी आपका प्रगतिवाद है, प्रयोगवाद है, छायावाद है, उनमें कौन सी चीज़ें विशेष हैं, उनकी जो विशेषताएं हैं, उनकी जो प्रवृत्तियां हैं, उसके बारे में भी थोड़ा-थोड़ा ज़रूर पढ़ के जाएं तो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। आपने देखा द्विवेदी युग के बारे में बहुत ज़्यादा बार परीक्षा में पूछा गया है और रीतिकाल के बारे में, इन दो के बारे में बहुत ज़्यादा पूछा गया है कि इनकी जो विशेषताएं हैं वो क्या हैं, या रीतिकालीन विशेषताएं क्या हैं, या फिर आपका द्विवेदी युगीन विशेषताएं क्या हैं, ठीक है। तो वो आपने पढ़ के जाना है। तो यहाँ पर देखिए रीतिकाल में जो वर्णन है वो है आश्रयदाताओं को महत्व, नारी के विभिन्न रूपों का अंकन प्राय नहीं हुआ है, ठीक है। और प्रबंध काव्यों की अपेक्षा मुक्त काव्यों की रचना अधिक हुई है और नवीन विचारों का उसमें अभाव रहा है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो सही उत्तर क्या होगा, विकल्प नंबर आपका जो बी है ये इसमें नहीं है। नारी के विभिन्न रूपों का अंकन इसमें नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि नारी को सिर्फ और सिर्फ किस तरीके से प्रदर्शित किया जाता था, राजा को खुश करने के लिए उसका जो श्रृंगारिक पक्ष था उसको ही देखा जाता था। इसलिए यहाँ पर यह कथन अपने आप में असंगत हो जाएगा कि उसके जो विभिन्न रूपों का अंकन यहाँ पर नहीं हुआ है, सिर्फ और सिर्फ उसका जो आप कह सकते हैं उसका जो कामिनी रूप है या फिर उसका जो श्रृंगारिक जो पक्ष है वही दर्शाया गया है, ठीक है। तो ये इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा विकल्प नंबर आपका जो दो है। देखिए नारी के विभिन्न रूपों का अंकन प्राय इसमें नहीं हुआ है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या बाईस है। देखिए मनमोहन कान्हा विनती करूं दिन रैन राह तके मेरे नैन, अब तो दरस दे दो कुंज बिहारी मनवा है बेचैन। तो ऐसी पंक्तियों भी आप यूजीसी नेट की परीक्षा में देखते हैं। ऐसे ऐसे प्रश्न भी अब पूछे जा रहे हैं, या तो अलंकार पूछेंगे कि इसमें कौन सा है, या उसका भावार्थ पूछ लेंगे कौन सा है, या तो कई बार ऐसे ही बिल्कुल बीच से ही पूछ लेंगे कि एक अर्थ का इसमें क्या मतलब निकल रहा है। तो वो चीज़ भी आपको अब समझनी पड़ेगी। थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया है पेपर, कहने का मतलब ये है पहले की अपेक्षा, ठीक है। तो देखिए, मनमोहन कहना विनती करूं दिन रैन राहत तके मेरे नैन। एक तो सीधी सी बात है कि इसमें क्या है, विरह की बात हो रही है कि दिन रात जो क्या है कहना या कृष्ण भगवान के प्रेम में क्या है, गोपी जो है, गोपियां जो हैं वो क्या है, बेचैन हैं, ठीक है। तो एक तो चीज़ आ गई। दूसरा, अब तो दर्श दे दो कुंज बिहारी मनुआ है बेचैन, ठीक है। बेचैनी अब दिख रही है, विरह है मतलब, है ना, व्याकुल भी है उसके दर्शन को देखने के लिए और दर्शन अभिलाषा, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें इसमें हो जाएगी, लोक व्यवहार यहाँ पर नहीं होगा। तीन चीज़ें इसमें मेनली कौन कौन सी आपकी, विकल्प नंबर दो है, देखिए विरह है, व्याकुलता है और दर्शन की अभिलाषा है, ठीक है, जो आपकी नायिका है उसमें ये ये चीज़ें हैं। तो विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा, दो तीन और चार, ठीक है। तो सिंपल सा प्रश्न मैंने यहाँ पर रखा था, ऐसे ऐसे आपको थोड़ा सा टफ लेवल इससे ज़्यादा ही रहेगा, ये मान के आपने चलना है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तेईस है यहाँ पर देखिए, अंधेरे में कविता के संदर्भ में कथनों को सुमेलित कीजिए। तो अंधेरे में कविता भी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, उसके रिगार्डिंग जो जो चीज़ें महत्वपूर्ण थी वो भी ज़रूरी हैं। और अंधेरे में किस तरीके की कविता है, लंबी कविता है, अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग कथन कहे हैं। यहाँ पर हमने लगभग चार कथन रखे हैं और चार कवि रखे हैं कि किसका कौन सा कथन है। तो यहाँ पर देखिए, लावा किसने कहा है, अस्मिता की खोज किसने कहा है, अंतस्थल का विप्लव किसने कहा है अंधेरे में कविता को, और अपराध भावना का अनुसंधान किसने कहा है। तो ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें देखिए लावा, तो लावा कहा है प्रभाकर माचवे जी ने, ठीक है। एक के साथ क्या है देखिए, एक के साथ बी है, ठीक है। तो एक के साथ बी कहाँ पर है देखिए, ये है ऊपर ए में बी है। चलिए आगे देख लेते हैं। अस्मिता की खोज, तो ये नामवर सिंह ने कहा है, देखिए विकल्प नंबर सी हो जाएगा, बी तो दो के साथ सी है, ये भी ठीक है, ठीक है। अंतस्थल का विप्लव, तो अंतस्थल का विप्लव किसने कहा है, ये निर्मला जैन ने कहा है, ठीक है। तो तीन के साथ डी आ गया और चार के साथ फिर ऑटोमेटिकली एक हो जाएगा अपराध भावना का अनुसंधान, तो ये निर्मला जैन ने, सॉरी रामविलास शर्मा जी ने कहा है, ठीक है। तो अंधेरे में कविता के संदर्भ में और विद्वानों ने भी और मत कहे हैं, उनको भी आप एक बार ज़रूर देखिएगा। और ये कहाँ पर है, किस इनके काव्य संग्रह में संकलित है, ठीक है, ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है। और किसकी कविता है अंधेरे में, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये था प्रश्न संख्या तेईसवां। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या ट्वेंटी फोर्थ है, देखिए कालीन किस भाषा का शब्द है। तो ये प्रश्न भी अब स्किप नहीं करते हैं एनटीए वाले, इस तरीके का प्रश्न भी आपको पेपर में रखा जाता है एक, ठीक है। तो कालीन किस भाषा का शब्द है, और इससे पहले भी हमने पीछे वाले लेक्चर में एक शब्द आपको दिया था, ठीक है। तो यहाँ पर हमने रखा है कालीन शब्द, तो ये किस भाषा का शब्द है देखिए, तुर्की, पुर्तगाली, अरबी या फिर फारसी। तो देखिए आपका जो कालीन शब्द है ये आपका तुर्की का है। और तुर्की का एक महत्वपूर्ण शब्द कई बार परीक्षा में पूछा गया है आपका कैंची, उसको भी आपने याद रख लेना है। ठीक है, तो ये मैं आपको यहाँ पर लिख देता हूँ, कैंची, ये भी तुर्की का ही है। ठीक है, तो पुर्तगाली, अरबी, फारसी इसमें नहीं होगा, तुर्की इसका सही उत्तर है। क्लियर है। चलिए आखिरी प्रश्न आज का देख लेते हैं हम। अभी हम तुर्की के बारे में पढ़ रहे थे, तो उर्दू मूलतः जो है वो तुर्की का शब्द है, जिसका अर्थ क्या है। तो यहाँ पर देखिए उर्दू की बात कही गई है, अपने आप में एक प्रश्न बन गया कि उर्दू अगर पूछा जाए कि किस भाषा का शब्द है, तो वो है आपका तुर्की भाषा का शब्द, और जिसका अर्थ क्या है, तो जिसका अर्थ है आपका शाही शवा, शाही शिविर या फिर खेमा, या सिर्फ शाही शिविर या फिर दोनों। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका दोनों। ठीक है, तो इसको शाही शिविर भी कहते हैं, इसका अर्थ जो है, और इसको खेमा या फिर शिविर, सिंपल शिविर भी आप बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये थे आज के पंद्रह प्रश्न। अगर इन पंद्रह प्रश्नों में मुझसे कुछ एक गलतियां हो गई हों या फिर आपके कुछ और अपने सुझाव हों तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये प्रश्न अच्छे लगे हों तो आप इन्हें अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर पहुंचती रहे। और इसी तरीके से Hindi sahitya warta जो परिवार है वो हमेशा बढ़ता रहे। इसी उम्मीद के साथ आप सबसे एक बार रुखसत लेते हैं। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।